बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। बोलिए श्री Satguru महाराज की जय। प्यारे सुंदर साथ जी, क्या हमने कभी अपने जीवन में ये विचार किया है कि हमें ये जो मनुष्य तन मिला है, ये किस लिए मिला है? इसका मुख्य लक्ष्य क्या है? ये मनुष्य तन तो हमें चौरासी लाख योनियों के बाद प्राप्त हुआ है। तो सोचिए, क्या हम इसका कोई लाभ उठा भी रहे हैं या फिर नहीं? वाणी में भी लिखा है, वृथा का निगमोरे, पामी पदार्थ चार, उत्तम मानखो खंड भरतनो, सृष्ट कुली सिरदार। सुंदर साथ जी, हमें सिर्फ मनुष्य तन ही नहीं बल्कि चार अनमोल पदार्थ प्राप्त हुए हैं। पहला उत्तम मनुष्य तन, दूसरा भरतखंड, तीसरा अट्ठाईसवां कलयुग तथा चौथा ब्रह्म ज्ञान। पर कितने दुर्भाग्य की बात है कि हम इन चार अनमोल पदार्थों को पाकर भी अपने जीवन को तो व्यर्थ ही गंवा रहे हैं। इसका मूल कारण ये है कि मनुष्य तो अपने मूल स्वरूप को ही भूल बैठा है। मनुष्य को सदैव ये गुमान रहता है कि मेरे पास बुद्धि है, इसलिए मैं पशुओं के मुकाबले अपनी सुख आराम की चीजें प्राप्त कर सकता हूँ। परंतु सुंदर साथ जी, पशुओं को तो इन चीजों की आवश्यकता ही नहीं होती। उनकी आवश्यकता का सामान तो प्रकृति ने उन्हें पहले से ही दे रखा है। उन्हें ना मेज की आवश्यकता होती है, ना गद्दों की, ना बिस्तरों की, और ना ही उनका शीश महलों से कोई वास्ता है। क्योंकि जो आराम मनुष्य को नरम मुलायम गद्दों में है, उनको तो रेत के टीलों पर सोते हुए भी कुछ कम नहीं है। मनुष्य तो ये कभी गर्व करते हुए ही नहीं थकता कि मैं विद्या ग्रहण कर सकता हूँ, धन कमा सकता हूँ, मान और सम्मान पा सकता हूँ, परंतु ये सब तो पशु नहीं कर सकते। लेकिन यदि हमने इस पर, इस लोक में आकर पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की पहचान नहीं की, तो इसका मतलब हमने भी इस संसार में आकर कुछ भी प्राप्त नहीं किया। हमसे तो पशु ही कई गुना अच्छे हैं, जो दूसरों के काम तो आते हैं, दूध पिलाते हैं, हल चलाते हैं, भार ढोते हैं, राखी करते हैं, यहाँ तक कि मरने के बाद भी उनकी हड्डियां, मांस और चमड़ा हमारे काम आता है। गुरबाणी में भी लिखा है, नर मरे नर काम ना आवे, पशु मरे दस काज सवारे। एक और संत भी फरमाते हैं, बंदे नालो रुख चंगेरा, बंदे नालो रुख चंगेरा, जेड़ा लग पे बिन लायो। टीमा खाए ते फल खवाए, टीमा खाए ते फल खवाए, अते फर्क ना करदा छायो। मनुष्य का हाल देखिए, चंगा खाए ते चंगा पहने, अते रब दा नाम भुलायो। चंगा खाए ते चंगा पहने, अते रब दा नाम भुलायो। आख गवाला मोया जीवदियां, तू केड़े कम आयो, तू केड़े कम आयो। सुंदर साथ जी, हम तो इस संसार में अपना सारा वक्त खाने पीने, सोने तथा धन कमाने में ही लगा देते हैं, और हमारा जो मुख्य लक्ष्य पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति है, उसे तो हम भूल ही बैठे हैं, उसे तो हम भूल ही बैठे हैं, क्योंकि हम तो इस नश्वर शरीर को ही अपना असल स्वरूप समझ बैठे हैं। फरीद जी भी फरमाते हैं, फरीदा चार गवाया हंड के, चार गवाया सम, लेखा रब मंगेसिया, तू आहो के है कम, तू आहो के है कम। सुंदर साथ जी, कई कई मनुष्यों का तो ये कहना होता है कि इस संसार में सब सुख सुविधाओं की वस्तुएं हमारे ही खातिर बनी हैं, यदि हम उनको नहीं भोगेंगे तो फिर कौन भोगेगा। जिन लोगों की ये आवाज है, यदि उनसे कहा जाए कि भाई मान लिया इस संसार में सब पदार्थ तो आपके ही खातिर बने हैं, परंतु किसी से ये पूछ लो कि आप किस लिए बने हो, इसका उत्तर तो कोई भी नहीं देता। Satguru तो कहते हैं, ए मनुष्य, तू जिसे शरीर समझ रहा है ये शरीर नहीं है, ये शरीर तो तेरा नौकर है। नौकर की तनख्वाह तो रोटी कपड़ा इत्यादि होती है, उसे वे दे और उससे वे काम भी ले जिसके लिए वे तुझे मिला है। जिस घर में मालिक नौकर को खाने पीने के लिए खुला खर्च दे, परंतु उससे काम लेने का ढंग नहीं आता, वे तो सदा हानि उठाता है। और अगर उस घर में सब अधिकार नौकर के हो जाएं और नौकर भी मालिक के विरुद्ध हो, तो सोचिए उस घर के मालिक का क्या हाल होगा। कुछ ही दिनों में नौकर मालिक को कंगाल कर देगा।
यही हाल सुंदर साथ जी इस जीव का हो रहा है। इसे इस शरीर ने इतनी नीच दशा में पहुंचा दिया है कि ये जीव बेचारा चौरासी लाख योनियों में ठोकरें खाता हुआ भटकता फिर रहा है और इससे वे काम जो उसे लेना चाहिए वे नहीं ले रहा। सुंदर साथ जी, हमारी हालत तो उस आदमी जैसी है जिसके घर एक बार एक साधु आए थे। उस आदमी ने साधु की बहुत सेवा की। साधु ने उससे प्रसन्न होकर उपहार के तौर में एक सप्ताह के लिए पारसमणि सौंप दी। आदमी उस पारसमणि को लेकर बहुत खुश था। साधु ने कहा कि लोहे को रगड़ कर तू जितना भी सोना बना सकता है बना ले, फिर एक सप्ताह के बाद आकर मैं इसे ले जाऊंगा। ये कहकर साधु वहां से चले गए। आदमी अब रोज बाजार जाता और लोहे का भाव पूछकर ही लौट आता। सोचता जब लोहा सस्ता होगा तब खरीद लूंगा। ऐसे करते करते दिन बीतते चले गए। छठा और सातवां दिन भी बीत गया। लोहे का भाव तो कम ही नहीं हुआ, बल्कि वे तो बढ़ता ही गया। सात दिन बाद साधु अपने किए इकरार पर आए और उसका हाल देखकर वे तो आश्चर्यचकित थे। उन्होंने उसकी ये दशा का कारण पूछा। उन्होंने कहा कि तुझे तो मैंने ऐसी चीज दी थी जिससे तो तू एक पल में ही माला माल हो सकता था, परंतु तेरी नादानी की तो हद ही हो गई। उस आदमी ने उत्तर दिया, साधु जी, लो, उस लोहे का भाव तो कम नहीं हुआ बल्कि बढ़ता ही गया। साधु हंसे और कहा, अरे नादान, तुझे तो मैंने ऐसी चीज दी थी जिससे तो तू एक पल में ही माला माल हो सकता था, परंतु तूने उसका लाभ क्यों नहीं उठाया। ये सुनकर आदमी रोने लग पड़ा। साधु ने कहा, बता अब पछताने का क्या फायदा हुआ। सुंदर साथ जी, हमारी हालत भी तो इस आदमी जैसी है। हमें भी ये जिंदगी चंद दिनों के लिए मिली है। यदि हमने भी इस सुनहरी अवसर को अपने हाथ से खो दिया तो कहीं हमें भी फिर कहीं पछताना ना पड़ जाए। श्रीमुख वाणी में भी लिखा है, फिर पटकोगे हाथड़े और छाती दोगे घाव, चल जा सीपीयू हाथ सो फेर ना पाओगे दाव। सुंदर साथ जी, हम इस परम धाम के ब्रह्म ज्ञान को पाकर भी यदि माया के विषय विकारों में लीन रहेंगे तो क्या मुख लेकर अपने धनी के सन्मुख होंगे।
गलती कबूल करने तथा गुनाह छोड़ने में कभी भी देर ना करें, क्योंकि सफर जितना भी लंबा होता जाएगा वापसी तो उतनी ही कठिन होगी। यदि हम भी इस जीवन के सफर में माया की चाहना को लेकर ही आगे बढ़ते रहेंगे और जो अनमोल खजाना धाम धनी हमारे लिए लाए हैं उसका कोई लाभ नहीं उठाएंगे, तो हमारी हालत तो उस भंगी जैसी होगी जिसको एक बार राजा ने प्रसन्न होकर एक कंचन का थाल दिया था। कंचन के थाल के भीतर और बाहर करोड़ों रुपए के हीरे लगे थे। भंगी उस थाल को पाकर बहुत खुश हुआ। वे राधा को दुआएं देता हुआ घर की ओर चल पड़ा। घर जाके उसने वे थाल अपनी भंगन को दे दिया। भंगन उस थाल को पाकर तो बहुत खुश थी। कहा कि आज तो बढ़िया टोकरी हाथ लगी है। अगले दिन भंगन ने अछड़े कपड़े डाल लिए और सिर पर टोकरी रखकर मटक मटक कर चलने लगी और उस थाल से कूड़ा करकट उठाने लगी। सुंदर साथ जी, एक दिन राजा की दृष्टि अचानक ही उस भंगी पर पड़ी। वे उसे देखकर आश्चर्यचकित थे। उनसे रहा न गया। उन्होंने भंगी को अपने पास बुलाया और कहा, ये क्या हाल बना रखा है तूने अपना? भंगी ने उत्तर दिया, हुजूर आपने तो ऐसा नायाब तोहफा दिया है जिससे मैं तो मुसीबत से ही छूट गया हूँ, नहीं तो पहले बहुत दिक्कत होती थी। कुछ ही दिनों बाद नई टोकरी लानी पड़ जाती थी, परंतु जब से आपने वे थाल उपहार में दिया है तब से मुसीबत से छूट ही गया हूँ। वे थाल निरसंदेह बहुत कीमती है, क्योंकि वे ना टूटता है ना फूटता है, ऐसे का ऐसे ही रहता है। जैसे ही राजा ने वे थाल को देखा वे बहुत दुखित हुए। उन्होंने उस थाल को भंगी से ले लिया और बदले में कुछ टके देकर ही उसको घर भेज दिया। सुंदर साथ जी, हमारी और इस भंगी की हालत में अंतर ही क्या है? हम भी तो इस अनमोल खजाने को पाकर माया के विषय विकारों की गंदगी लेने का काम ही तो इससे ले रहे हैं। यदि हमने भी इस अमूल्य जीवन को हाथ से खो दिया तो कहीं हमें भी पछताना ना पड़ जाए। हमारे इस जीवन पर तो धिक्कार है। धिक धिक पड़ो मेरी पांचों इंद्री, धिक धिक पड़ो मेरी देह, श्री श्याम सुंदर छोड़ के संसार सो की सने हो आँखा खोल तू आप अपनी। बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय, बोलिए श्री Satguru महाराज की जय। प्रणाम जी।